नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको आठ राशियों की जानकारी दूंगा। मंगल का kark rashi में प्रवेश, साथ ही शुक्र का और बुध का भी राशि परिवर्तन होने जा रहा है। यह राशि परिवर्तन बहुत ही लाभप्रद है। वक्री बुध vrashabh rashi में, शुक्र Mithun Rashi में प्रवेश कर चुके हैं और मंगल kark rashi में दो जून को प्रवेश करेंगे। तो यह कैसा रहेगा आठ राशि वालों के लिए, सभी राशि वालों के लिए कैसा रहेगा वो भी जानकारी दूंगा। और लगभग आठ राशि वालों को पुत्र धन का सुख भी प्राप्त होगा। kark rashi में मंगल नीच के होते हैं, इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि kark rashi में जब भी मंगल आते हैं तो वह नीच स्थिति में होते हैं। मंगल की युवा अवस्था निवास दग्ध भूमि है। सूर्य, चंद्रमा और बृहस्पति, ध्यान से सुनना है अब आपको, सूर्य, चंद्रमा और बृहस्पति मंगल के मित्र हैं। इनके शत्रु ग्रहों में बुध और राहु हैं। सब में शुक्र और शनि है। मेष और वृश्चिक राशि के ये स्वामी हैं। जब वो मंगल जातक की राशि से तीन, छह और नौ में स्थान में रहता है तो शुभ फल प्रदान करता है। यानी मानो आपकी mesh Rashi है या आपकी kark rashi है या मिथुन, जो भी राशि है, अगर आपकी राशि से मंगल तीन, छह और ग्यारहवें स्थान में होगा तो आपको विशेष फल देगा, शुभ फल प्रदान देता है। शत्रुओं का नाश, यानी आपके शत्रुओं का नाश करता है। धन, धन का भरपूर आगमन होगा, भूमि की प्राप्ति और वस्त्र आदि का लाभ, पुत्र की प्राप्ति, शरीर में निरोगता, कठिन से कठिन कार्य में भी सफलता और बड़े से बड़े उच्च पद पर मंगल आपको पहुंचा देता है। यह तेज का स्वामी है, आत्मबल का स्वामी है। जब मंगल जातक की राशि से, अब आप ध्यान देना है, एक, दो, चार, पांच, सात, आठ, नौ, दस और बारहवें स्थान में रहता है तब अशुभ फल माना जाता है। उस अवस्था में उसका फल रक्त विकार, चरम रोग, शत्रुओं का भय, व्यर्थ की परेशानी करता है, परदेश यात्रा और अपने कुटुंबियों तथा इष्ट मित्रों में मतभेद पैदा कर देता है। मंगल ग्रह से पीड़ित जातक को हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। अगर मंगल ग्रह से आपको बचना है तो आपको भगवान शिव और हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। साथ ही मन, मंगलवार के दिन विशेष रूप से आराधना भी करनी चाहिए। kark rashi में यह प्रवेश kark rashi वालों को विशेष रूप से सावधानी बरतनी होगी। साथ ही प्रत्येक मंगलवार को हनुमान जी की पूजा भी प्रारंभ कर दें। ओम क्राम क्रीम क्रोम स भौमाय नमः या ओम ह्रीम ह्रूम श्री मंगलाय नमः आदि मंत्रों का जाप आपके लिए बहुत ही शुभ फल देने वाला है।
जिन राशियों की मैं बात कर रहा हूं वह राशियां बेहद ही शुभ रहने वाली हैं। सबसे पहली बात करते हैं कि आपकी यानी तीन, छह और ग्यारह में स्थान में मंगल है, वह राशियां कौन सी हैं। देखिए, सबसे पहली राशि है vrashabh rashi, फिर kanya rashi और कुंभ राशि। vrashabh rashi, kanya rashi और कुंभ राशि आपको पुत्र धन प्राप्ति दिलाएगा, क्योंकि आपकी राशि से, आपके लग्न से, आपकी राशि के हिसाब से मंगल kark rashi में यानी तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में है। vrashabh rashi से तीसरे भाव में, कुंभ राशि से छठे भाव में और kanya rashi से ग्यारहवें भाव में पुत्र प्राप्ति का योग आपका बनेगा, धन प्राप्ति होगी, मान सम्मान बढ़ेगा, साथ ही शत्रु आपके आपसे भय खाएंगे, आपका वर्चस्व कायम होगा। साथ ही भूमि जायदाद का अगर कोई लफड़ा आपसे चल रहा है तो वह भी दूर होगा, वाहन आदि का सुख मिलेगा, धन का आगमन होगा, तो कई प्रकार के लाभ आपको मिलने वाले हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से यह फल देने वाला है और कौन सी राशि के लिए कैसा फल रहेगा। सबसे पहली जो राशि है वह है Singh Rashi. मंगल बारहवें स्थान में आपके है, आपको लोभी बना सकता है, क्रोधी बना सकता है या अपनी किसी कार्य से आपके संबंधों में खटास डाल सकता है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। अगली जो राशि है वह है kanya rashi. kanya rashi के ग्यारहवें भाव में मंगल धार्मिक बनाएगा, स्वभाव आपका क्रोधपूर्ण हो सकता है, धन का आगमन होगा, लाभ मिलेगा। न्यायालय अगर कोई लड़ाई झगड़ा या केस चल रहा है तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। अगली जो राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि से दसवें भाव में धन की हानि तथा अग्नि से भय रह सकता है। न्यायालय शत्रु पक्ष की ओर से भी चिंता बनी रह सकती है। क्रोध का अचानक आ जाना मंगल के दसवें स्थान में निवास के कारण ही होता है। इसकी वजह से आपका कोई कार्य बिगड़ सकता है। वृश्चिक राशि से नौवें भाव में होने से किसी रोग से आप पीड़ित हो सकते हैं। उसकी प्रगति आपके जो स्वभाव है धार्मिक होगा और विद्वान बनाएगा आपको, आपके साथ ही भाग्य भी आपका उदय होगा। पुत्र धन प्राप्ति के भी योग मंगल आपके बनाएगा। वृश्चिक राशि के लिए मंगल बहुत ही अच्छा है।
अगली जो राशि है वह है धनु राशि। धनु राशि जो बहुत ही शुभ है और धनु राशि से आठवें भाव में मंगल हो जातक को धन का लाभ, रोग भय, भाई आदियों में आपस में मनमुटाव बढ़ सकता है, लेकिन पराक्रम में वृद्धि होगी और सुखों में वृद्धि रहेगी, संतान के योग बनेंगे। अगली जो राशि है जिससे सातवें में यानी मकर राशि, मकर राशि से सातवें स्थान में धर्म पत्नी के लिए विशेष सावधानी आपको रखनी है। कोई परेशानी आ सकती है, गृहस्थ जीवन में परेशानी आ सकती है और कई प्रकार की अड़चने भी पैदा कर सकता है, लेकिन अचानक लाभ भी आपको देगा। वाहन आदि बहुत ही होशियारी से चलाने हैं। अगली जो राशि है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातकों को जमीन जायदाद, पुत्र आदि की प्राप्ति, शत्रु आपसे भय खाएंगे, न्यायालय में आपकी विजय होगी, आपका केस वगैरह चल रहा हो तो वो उसमें भी सफलता मिलेगी। वही मीन राशि वालों के लिए थोड़ा सा सावधानी आपको बरतनी है। हनुमान जी की पूजा, भगवान शिव की पूजा आपके लिए जरूरी है। वही अगली जो mesh Rashi है उसको विशेष रूप से सावधानी बरतनी है। हालांकि आपका राशि स्वामी है, लाभ भी आपको मिलेगा और उतनी परेशानी भी आपको हो सकती है। भूमि जायदाद, मकान, आपके बिजनेस, हर प्रकार के क्षेत्रों में आपको लाभ पहुंचाने वाला है। साथ ही vrashabh rashi, vrashabh rashi के वाले जातकों को भाई बहनों में थोड़ी अनबन हो सकती है, लेकिन सहयोग भी मिलेगा और धन हानि के संकेत भी हो सकते हैं। साथ ही Mithun Rashi के लिए भी यह मध्यम प्रकार का रहेगा। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हनुमान जी की पूजा जरूर करें।